अस्सलाम वालेकुम। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसा वीडियो लेकर के आई हूँ जिसके अंदर आपको बहुत सारे फूड्स देखने को मिलेंगे जो कि आप घर पर प्रिपेयर कर सकते हैं अपनी कैट्स के लिए, वो भी चुटकियों में, और इसमें बहुत ज़्यादा पैसे भी नहीं लगने वाले हैं। जैसा कि हमारा फर्स्ट फूड है, ये एग मैंने लिया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और तवे पर एज इट इज़ ऐसे ही डाल देना है मिक्स करते हुए। इसमें हमें सॉल्ट का, ऑयल का कुछ का भी यूज़ नहीं करना है, अच्छे से फुल कुक्ड करना है और उसके बाद हम अपनी कैट्स को देंगे। ये आप अपनी कैट्स को अगर ज़्यादा पसंद करती हैं तो टू डेज़ में वन टाइम, टू डेज़ में वन एक आप इस तरीके से फुल कुक्ड करके दे सकते हैं। अभी ठंडियाँ आने वाली हैं तो ज़्यादा बेटर होगा ये, इससे आपकी कैट्स का Hairfall भी नहीं होगा, साथ ही उनका वेट गेन होगा और उन्हें न्यूट्रिशन भी पूरा मिलेगा। बहुत शौक़ से खाती हैं। आप ये वाले फूड अगर आप घर पर बनाते हैं तो आप देखेंगे अपनी कैट की ग्रोथ में फ़र्क। और जब भी आपके पास कैट आती है तो फ़र्स्ट डे से भी ही आपको सॉरी फ़र्स्ट डे से ही आपको कोशिश करनी है कि आप उसे घर पर फूड बना करके दें, चाहे वो ब्रेड मिल्क हो या फिर एग हो या फिर मिल्क रोटी हो, मिक्स करके दें। अगर बड़े हो जाएंगे और तभी आप देते हैं तो फिर वो नहीं खाएंगे, सिर्फ वो विस्कस के फूड जो आते हैं, ड्राई फूड वो देते हैं आप, और कुछ ग्रेवी वगैरह देते हैं तो सिर्फ वो बाहर के ही फूड खाएंगे जो कि आप ऑनलाइन बाय करते हैं या फिर कहीं शॉप से लेते हैं। तो इससे वो एक टाइम पे बहुत ज़्यादा एडिक्ट हो जाएंगे और इसकी आदत लगने से फिर वो कुछ टाइम बाद इसे कम लेने लगेंगे, कम क्वांटिटी लेंगे तो ये बीमार पड़ेंगे। तो इसलिए एक ही किस्म की नहीं फूड देना है आपको, हर किस्म का जो भी आपके घर में चिकन वगैरह भी आता है तो उसके पीसेस वगैरह करके उसे बॉईल करके आप दे सकते हैं। यहाँ पर हमने लिया है एक ब्रेड और ब्रेड को हाफ़ कर लिया है। उसके बाद में हमने इसमें थोड़ा सा मिल्क डाल लिया है। ये मैंने कुछ फाइव से सिक्स टेबल स्पून लिया है मिल्क, क्योंकि मिल्क में लैक्टिक एसिड होता है, इससे लूज़ मोशन हो सकते हैं। आपको ब्रेड के टुकड़े पर मिल्क इतना ही मतलब कम क्वांटिटी में डालना है और ये हाफ ब्रेड जो है वो आपकी अडल्ट कैट के लिए वन टाइम के लिए बहुत सही है, मतलब इतना ही देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है, लूज़ मोशन होने लग जाएंगे अगर आप फुल बड़ा वाला ब्रेड देते हैं तो, नहीं आधा देना है और आप एक दिन में एक बार ये दे सकते हैं। तो इससे भी आपकी कैट जो है वो वेट गेन करेगी। और आप देख ही सकते हैं यहाँ पर कितने शौक़ से पसंद से खा रही है। और ये भी बहुत ज़्यादा चीप प्राइस में आपको फाइव से टेन रुपीज़ के अंडर अंडर बन जाएगा। यहाँ पर चिकन का कीमा हुआ लिया है मैंने, और चिकन का कीमा हमें तवे पे रख कर के अच्छी तरीके से पका लेना है, बिल्कुल भी कच्चा ना रह जाए। ये पकने में चार से पाँच मिनट लेगा, बहुत जल्दी से कुक हो जाएगा, आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। और आप अगर ये देते हैं तो एक दिन में एक बार ही ये दे सकते हैं। मैंने इतना टू कैट्स के लिए बनाया है एक टाइम के लिए, आप इससे आधा बनाएं और एक दिन में एक बार ही आराम से आप ये भी दे सकते हैं। तो इससे भी फुल न्यूट्रिशंस मिलेगा और साथ ही रॉ नहीं है तो बाल वगैरह जो Hairfall वगैरह झड़ झड़ जाते हैं बाल, वो कुछ भी नहीं होगा आपकी कैट को और अच्छे से ग्रो करेंगी। तो ये दे सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है मटन। मटन को मैंने तवे पर उसी तरीके से रख दिया जैसे चिकन को हमने पकाया था। इसको भी ढक कर के फाइव से सेवन मिनट तक पकाएंगे हम। ढकना है और उसके सिम सिम जो है तो सिम पर करके पकाना है फाइव से सेवन मिनट तक। और यहाँ पर देखिए थोड़ा-थोड़ा कच्चा दिख रहा है, कच्चा बिल्कुल भी नहीं देना, रॉ नहीं देना हमें, अच्छे तरीके से पका करके देना है। अगर हम रॉ दे देंगे तो बहुत ज़्यादा Hairfall होगा और फ्लीस वगैरह की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन चीज़ों को ध्यान रखें। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही वीडियोस के लिए। मैं आगे भी आपके लिए ऐसे वीडियोस लाती रहूँगी। तो यहाँ पर हमने अच्छे से पका लेना है। और अगर आप अपनी कैट्स को ये सारे फूड देते हैं तो यकीन मानिए कि आपकी कैट वेट गेन तो करेगी ही, साथ ही बीमार बहुत कम पड़ेगी, फ्लीज वगैरह की भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि फिर आपकी कैट्स का जो स्ट्रेंथ है, स्टेमिना है, वो बढ़ जाएगा। तो ये सारे फूड ज़रूर दें। यहाँ पर देखिए, और ये सारे फूड आपकी कै-, आपकी कैट जो है बहुत शौक़ से खाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने आपको दिखाया भी है कि ये कैसे प्लेट को नीचे कर रही है अपने हैंड से, तो बहुत शौक़ से खाएंगी। तो आप ज़रूर से इन्हें बना कर के दें, इनका ख्याल रखेंगे तो ये कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगी और ऐस ग्रो करेंगी। तो यहाँ पर अब मैं ले रही हूँ whiskas की ग्रेवी। अब whiskas की ग्रेवी को हमें और ज़्यादा न्यूट्रिशंस कैसे बनाना है जिससे कि इन्हें और ज़्यादा प्रोटीन वगैरह मिल सके, क्योंकि ये सारी ग्रेवी वगैरह खा लेती हैं बट रोटी नहीं खाती। तो हम इसमें थोड़ी सी रोटी का टुकड़ा मिला लेंगे इस तरीके से बारीक बारीक करके, और उसको स्पून की हेल्प से मिक्स कर देंगे। आपकी कैट्स को पता भी नहीं चलेगा और ये बहुत शौक़ से खा लेंगी। तो ये भी आप दे सकते हैं। तो ये कैसा लगा वीडियो, वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे मैं और सारे भी चीपेस्ट फूड वगैरह, कैट्स फैक्ट्स और भी चीज़ें मैं कैट्स के बारे में लाती रहती हूँ, वीडियोस लाती रहती हूँ। तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर मिक्स कर लेना है।
और ये अपनी कैट को दे देंगे। तो जितना मैंने फुल बनाया है इसका आपको हाफ़ देना है अगर आपकी कैट वन कैट है तो। और अगर ये सुबह से कुछ नहीं खाए हैं तभी आप इतना दे सकते हैं दिन के टाइम में दो दो टू कैट्स को, ठीक है। नहीं तो आप क्वांटिटी थोड़ा कम ही रखें तो बेटर रहेगा। लूज़ मोशन होंगे तो फिर दिक्कत होगी, प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ज़रूर से प्लीज़ एक लाइक कर दें और शेयर करना ना भूलें, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।